पर्वार पिछले क्लास में पढ़ा था उसमें इन्हों ने एक रेडियो एक्टिव तक लिया था और उसको लेट ब्लाग के अंदर रख करके से जो करेडिय निकल रही थे है कर दो खूल रहीक फैसे आफ में ब्लागें लेट के। इसमें से पुजर कर केनि श्रें पढल रखी हुई हुई थी उस पर जाकर आतलत होते थें और आफ्तित होने के वाद उसमें से कुछ किरन जो निकल जाती थी और कुछ किरने जो है क्या होती थी लौट आती थी तो यहां देज़ेगा उसको जो है इन्होंने फिर से जो है असपस रूप से ब्रेक्ट करने के लिए इस माडल की सहायता ली इसमें इन्होंने क्या किया यह बताया है जो यह बिच में भाग होता है इसको जो डिखाए ले रहा है इसको इन्होंने आभिक बोला है जो है झिरल तले हेक्टेम परोटान और मिऌ फ्रौ अ न प्रॉक हम उन्मट त servicio सब्सक्राइब दीर-णे मिट्डान अबिक पर मतलत एलक्तराण पाए आते हैं मासट अधिया पाए बास उनसे पाए जाते हैं और जो की कैसे होते हैं तो इनको मतलब जो है कि घनावेस्ट और रिदा बेस्ट से था इनको मतलब एलेक। इन्हों नहीं नहीं पताया कि इसके बंबारी कराई और बंबारी कराई तो अल्फा करों की जब बंबारी कराई इन्हों देखा कि यह क्रेड़े जो है कुछ इस प्रकाव निकल जाती थी कि अब यह जाती है और यहां से टकरा करके क्या हो जाती है वापस वह जाती है ठीक फिर जो है इसके नीचे जैसे जैसे नाभी के पास जाएंगे इसके पास जाएंगे यह क्रण क्या होगी मुर जाएगी और जितने किनाले रहेंगे उतने वह सीधे जान निकल रहेंगे पहली वाली और दूसरे वाली क्रण हम लेकर हैं यहां बिल्कुल सीने निकले ना यहां पर भी जो है जो क्रण इधर से हो करके जाएगी वह क्या हो जाएगी तो एक मामला यहां पर आता है कि या पुश्मामला है कि इसी गोले में सारी की सारी निकल रही है तो क्या बात है क्या कारण है कि कुछ करण बिल्कुल सिधी करास कर रही है और कुछ किरने हलका समुड जा रही है कोई कोई किरन ऐसे है कि जिदर से जाद उधर वापस लोटाती है अब सब्सक्राइब कि आप जो है किसी छट पर दवर कर तो आप जो है जितना दूरी पर जाकर गिरेंगे आपको के सुझाएगा कितना एक मिटर दो मिटर चार्व शे मिटर पसने दस मिटर जाएंगे लेकिन अगर आप से बोला जाए कि आप जो है आपको जहां से पिछली कर बार बद्वाया गए अब की बार क्याओ कि आप जो है एक को विधा है को को इमांध्यम घ्रिया जिससे जो है आप को थोड़ा सा आपकी गर्दी को सब्सक्राइब मालिवापे सीशा लगा दिया तो सीसे को तोल कर आप देंगे तो सिद्धा-सिदा मामना आपक याप की दूबारा नहीं तीसरी बार क्या किया गया कि पंडी बांग देगे बोटी बारी तो पंडी लेकर जाएंगे पंडी को लेकर आज जाएंगे यहां पर हो एचीज हुआ कि जब यह चीज थिरण जो खुले में जारी ना तो बहुत चौडी होके जारें बत्ला इत्कम से लग राते हुए चलता है आराम से तो इन्हों ने कहा कि ऐसा है कि जब किसी भी किरण को कोई डिस्टर्मेंस नहीं होगा किसी तरह से बाधित नहीं किया जाएगा तो वह बिल्कुल सीधी जाएगी जिस किरण को थोड़ा बहुत डिक्कत होगा वह क्या करेगी अपना मार् वह किरण क्या हो कि जिस रास्ते से जाया है उधर रास्ते से रोते हुए आशु पोस्ते हुए वापस आजए यह वाली किरण जैसके पास गई इसके थोड़ा पहुँट एकाथ हाथ मारा इसको एकाथ माना थे इधर मुण गई ठीक नहीं और यह वाला भाग से जो किरण करण जा कई भैघल कुछशए तो इसका मतलब इन को कोई मानने वाला था इंदो aftermath कि नहीं यह को इसका पर कोई निधियों नहीं है कि अब कर देammen किक से कि नारे वाला रिक्त होता क्कर डियों तो यह जो एय collector जहांँ से जाने यह वाह कैसा है यहां पर किसी वित्राइब इस नहीं है यह कि यहां वाला भाग कैसा है तो फुर्णा है बास सुने निसुन जाई है और जो नाभीपवाला भाग है इस दारेक्ट जो हमाँ की भागा रहा तो तीन थबड़ इसका मतलब यह कैसा है बहुत ही मजबूत है खलका है मजबूत औ यही हिन क्या था का मां मतलब इंका ब्लाक वाल एक स्पेस्पेरिमेंट आप है लाइं । उसको इन्हों क्या किए अपन्दी युसमे थे पंडी कुण कर दिया बसे यहीं का पर्मारू को दिख देख thé? नहीं ने क्या Halp któndiau की बंबारू को क्या कि किसकी बद्द को कर से जब कर वाइई पर कि ये- भीम से जाएगी वहां पर कोई भी बिचलन डिस्टर्बेंस नहीं होगा जैसे जैसे हम परवारू में जो है अंदर की तरफ जाते हैं देरे बिचलन शुरू होता है और इन्होंने अभी बताया यह जो बिचलन वाला मामला है यह 20,000 में से किते हैं अरूसा तरफ बिचलन यह जो वापस आणौ आने वाली के नहीं है यह बहुत कम हो आपको जो है 20,000 का जो है 700 का नूर दिया जा जाए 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 जो है जिश्चान हो जाती है कोई दिक्कत है नहीं होती है यही क्या थाना दर्फोड़ी का पार्मारू बास्तों इसको बना दीजिए जदर्फोड़ के जदर्फोड़ के पार्मारू माडल के अनुसार किसे विंतत्यों का पर्मारू के अनुसार किसे विंतत्यों का पर्मारू उदास सेनों होता है अर्था उसमें धनावेसो यूं रिडावेस्यों की संख्या आपस में बलाबर होती है अर्था उसमें धनावेस्यों की संख्या आपस में बलाबर होती है और इन्हों ने धनावेस्यों यूं रिडावेस्यों की प्रकृति को जानने के लिए प्रयोग किया था जानने के लिए प्रयोग किया था और उनका प्रयोग निम्नवत है निम्नवत है प्रयोग के लिए प्रयोग के लिए और उसका जो है बीच में कोटा वाला गोला जो होता उसको बोलते हैं नावी और इस पर जो अलफा कड़ों की बंबारी जब करवाई तो इन्हों झाले लिए लेकिन जैसे जैसे हम जो है जूंधा की और जाते हैं पर्माण को वहां पर क्या होता है कि किनने जो हैं अपने मार्ग इस बिचलिथ हो जाती है भटक जाती है , इस वह होता है कि बीच वाले भाव में जाने पर कुछ ने पुछ दिक्खत है और किनारेम वाले भावों होता है कि थोड़ा सा बhara हुआ होता है ठोस होता है यहां पर जो जाएगा वह टक्रादी के बाद चूर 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 यहां पर्मर्भ है किसी घर के सामनЕ कि शिर्णा वापस लवटा दिया गयें बास तो लिखेंगा इनके नियम के अनुसार ने इनके नियम के अनुसार किसी पर्माण पर अल्फा कन ब्रेकट में लिखेगा हीलियम पर्मार्व अल्थाकड ब्रेकट में हीलियम पर्मार्व के बराबर कि बंबारी कराने पर बंबारी कड़ाने पर यह देखा गया कि किरणे जब परमाण पर आकर आपतित होती है पर आकर आपतित होती है तो जो किरणे परमाण के किनारे वाले बहाद मतलब यह जो है जितने बीच से दूर रहेंगी मतलब बीच से जितने दूर रहेंगी परमाण के किनारे वाले भाद से वोकर गुजरती है वे बीना बिचलित हुए बिल्कुल सीधी गुजर जाती है वे बीना बिचलित हुए बेल्कुल सीधी गुजर जाती है और जैसे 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 अलफा करक परमार में अंदर के ओर यह देखिए तीसरी किरा नमबर एक होगा हमा लेते हैं इसको मालेते पहली यह तूसरी और यह तीसरी वाले अंदर है ना इस गोले के पास है छोटे बाले बाले पास जोटे वाले बोले से तीसरी किरा यह वाली किरा जो है दूर एक पास है पास है जैसे जैसे पास होगी इसका प्रभापड़ेंगा नहीं पड़ेगा क्या जाए लेकिन अलफा कर परमार में अंदर की ओर प्रवेस करता है कि अज़िस करता है कर देना पता लगा डेली दो कोश्चन छोड़के आंगे कोई मतलब नहीं आप जो है कम समय में बढ़िया करिए कर लेए उसका जो है माइन रखता है अब पता लगा आप जयादा समय ले रहे हैं और एक काम कर रहे हैं उतने जैसे माई यह दो लड़के हैं एक लड़का जो है 15 मिनिट में कोई कोश्चन कर लेता है और एक लड़का जो वही कोश्चन तो अपने आप में जो है सुधाने का प्रयास कि यह को इसा बना आप अपको परूसिया लिख लेता आपके लिख लेता है तो आपको सोची हमारे वदर कमी हम वहां तक क्यों नहीं कहुंच पार है क्योंकि उसके पास भी हटी है तो आप सोची हम दीरे लिखने हैं इसका मतलब हमको तेज होना चाहिए तो यह अपने मांग से यह किरणे अपने मांग से बीचली तो हो जाती है अर्था यह जानी जेगा इन दोनों कि यह दोनों किले कैसी गई है सीधी यह वाली मुण गई है तो हम कह सकते हैं कि यह वाली किरण इसके समाल जाने कि थोड़ा सा डिश्टर हो गई कि अर्थां जाती है यह किरणे अपने माल्ग से बिचलीत हो जाती है ठीक है और जो किरण कि ठीक परमार के नाभिक से जाकर टकराती है कि ठकराती है अर्थां बीचले भाग पर जाकर आपतित होती है अर्थां बीचले भाग पर जाकर आपतित होती है वह है जिस मार्ग से जाती है उसी मार्ग पर वापस भी लौट आती है बस हो जाएं कुलिक कर जाती है कि यह वाली किरण जो है इसका मतलब इसका डारिक सामना होगा और डारिक सामना होगा सोचिए आप जो है दौर के जाएं पता लगा आप दीवाल से टकरा गए आप पता फेलिंग कैसा आएगा बहुत मज़ा आएगा इतना मज़ा है कि आप जो बढ़िया बिल्लिंग में पहुंच जाएगे सोचिए आपके अगल बगल जो में सफेदी का माहौल हो जाएगा सफेद सफेद कपला ही न जडाएगा हां तरस जो बेकती आएगा वह भी सफेदर पहिना रहेगा अरे तो कहां तो निखाई लेगा है सफेद रहेगा डाक्टर नर्स जो आएगा वह भी सफेदर पहिना रहेगा और दिवार गया रहती है और जो पट्टी बनेगा वह भी सफेद रहेगा पूरा को पूरा सफेद महाओन हो जाता है तो यह जो है इनका परियोग था नीचे लिखेगा निसकर्स कंक्लूजन हाँ कंक्लूजन इंग्लिस होती है C O N C L U E S I O N किनारे वाला वाला वोता है कर देप ऒसे उत्तली तुम सब्सेक्चा едसिएंट रहेगी मेसी किनारे वाला वाला वाल कर देबारोव मेंड़ाता है तो खोले भाल सन जो तिदिग चाल जएगी वह भी स्रीस बड़ा और जो परमार का नाभी कोता वो कैसा होता है उस भायत पर जो करेंज जाके टकराएगे उसके साथ क्या होगा लात मार के बगाती है जो एक बोलेकर जिनरस है तो दर्जा कि मारे जरूतर नहीं है और जो नाभी के आसपास से होकर बुजलती है वो अपनी माल से बीचली कि बीच जादे से एक किरण मतलब बहुत कम या बहुत जाता बहुत ही कम ठीक नहीं लिखिएगा अटे रदर फोर्ड के इस परमार माडल से लगत फोर्ड के इस परमार माडल से कि यह मिस्कर्स पराप्त होता है कि कि परमार के किनारे वाला भाग खोखला होता है कि किनारे वाला भाग खोखला होता है आता है इन खोखले भागों से इन खोखले भागों से गुजनने वाली किरणे भुजनने वाली किरणे बिल्कुल सीधी होकर जाती है होकर जाती है परंतु जो किरण पर्मार के बिचले भाग बीच वाले होगी है पर्मार के बीच वाले भाग या नाभिक से टकराती है वो जिस मार्म से जाती है उसी मार्म पर वापस भी लौट आती है तथा नाभिक के आसपास से गुजर्णे वाली किरणे भी अपने मार्म से किरणे भी अपने मार्म से बिचलित होकर इधर उधर मुण जाती हैं गुजर्ण मुण जाती हैं टेक लाश्ट में नोट दीजेगा कि वापस आने वाले किरणों की संख्या वी सदान में से एक किरण हो सकती है ठीक आज के लिए छोड़ी है कि वापस